भोपाल में इस समय स्टेजी स्विमिंग चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा है, जिसको मुख्य उद्देश्य बच्चों को कोच स्विमिंग की अलग अलग तरह की एक्सरसाइज के बारे में जानकारी उपलब्ध कराना है, जिससे कि वह स्विमिंग की अलग अलग विधियों को सीख सकें। राजधानी भोपाल में इस समय स्टेजी स्विमिंग चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा है। वहीं संजीव शर्मा ने बताया कि भारत में बहुत कम लोग इस तरह की स्टेजी के बारे में जानते हैं। यही वजह है कि स्विमिंग खेल में भारत काफ़ी पीछे है और यह तकनीक जो कि ओलंपिक खेलों में स्विमिंग करने वाले बड़े बड़े तैराक इनका प्रयोग करते हैं।
आज हमारा सेकंड दिन है स्ट्रेटेजिक स्विमिंग नेशनल चैंपियनशिप का। और ये जो स्ट्रेटेजिक स्विमिंग है, ये स्ट्रेटजीज हैं ओलंपिक चैंपियन बनने के लिए। अगर आप देखें जो ओलंपिक चैंपियंस हैं, वो सब इन एक्सरसाइजेस को अपने डेली एक्टिविटी में, अपने वर्कआउट में यूज़ करते हैं। और हमारे देश में जो है बहुत से स्विमर्स हैं, बहुत से कोचेस हैं जिनको इसके बारे में पता ही नहीं है और इसलिए हमारा देश स्विमिंग में बहुत पीछे है। तो हमारा एक प्रयास है कि हम इन एक्सरसाइजेस को इवेंट्स के थ्रू बच्चों तक और कोचेस तक पहुंचाएँ, जिससे वो इनको और उनके वर्कआउट में यूज़ करें और बच्चों के जो स्ट्रोक्स हैं जल्दी स्टेबल हों, मेंटेन रहें, स्मूथ हों, जिससे कल हमारे देश में भी इन इवेंट्स को करके बच्चे अपने स्ट्रोक्स अच्छे करके ओलंपिक्स में, एशियन गेम्स में ज़्यादा से ज़्यादा मेडल लाएं। जैसे आज बाकी खेलों में हिंदुस्तान का सर जो है एथलीट्स हमारा ऊंचा कर रहे हैं। पिछले एशियन गेम्स में 100 मेडल आए हमारे देश के लिए। हम चाहते हैं स्विमिंग का बहुत ही इनसिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन है, तो हम हमारा प्रयास है कि हम इसके थ्रू स्विमिंग का कंट्रीब्यूशन बढ़ाएं।
हमारा मुख्य उद्देश्य बच्चों को कोच स्विमिंग की अलग अलग तरह की एक्सरसाइज के बारे में जानकारी उपलब्ध कराना, जिससे कि वह स्विमिंग की अलग अलग विधियों को सीख सके। EMT news Bhopal.